हेलो बच्चों, चलिए शुरू करते हैं प्रॉपर्टीज की सेकंड क्लास। मुझे पता है बीच में थोड़ा सा लेट हुआ है, लेकिन प्यारे बच्चों थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिए क्योंकि आजकल नेट इशू बहुत ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। और एक बात और कहना चाहूँगा कि मैं क्या देख रहा हूँ कि काफ़ी सारे बच्चे सीरियस नहीं हो रहे हैं, ठीक है। उन्होंने भाई जब फीस पे कर रहे हैं और आप देख रहे हो कि इतनी बड़ी मुसीबत चल रही है हम लोगों के सामने, और इस मुसीबत में भी बच्चे अपना प्रॉफिट पता नहीं क्यों नहीं देख रहे, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। आपको सारी चीज़ें इतनी आसानी से प्रोवाइड कराई जा रही है, ठीक है, जबकि आपको नहीं पता एक वीडियो बनाने में हमें 7 से 8 घंटे लगते हैं, जबकि वीडियो आपके पास 40 मिनट की आती है, ठीक है। क्योंकि बच्चों वीडियो बनने के बाद उसे कंपाइल करने में तकरीबन हमें 2 से 2.5 घंटे लगते हैं, ठीक है, और कभी कभी 4 से 5 घंटे भी लगते हैं, ठीक है। और नेट इशू आपको पता हर जगह है, फिर अपलोड करने में अलग टाइम लगता है, तकरीबन 1 से 1.5 घंटा, क्योंकि नेट की स्पीड मैंने जैसा बताया कि हर जगह कम है, ठीक है। और फिर इतना कुछ करने के बाद बच्चों एक वीडियो अपलोड होती है, ठीक है, और उसके बावजूद भी आप लोग उसको नहीं देख रहे हैं, उससे रिलेटेड होमवर्क सेंड नहीं कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों मैं आपको एक छोटी सी बात समझाना चाहूँगा, ठीक है। देखो मैं नाराज हूँ आप लोगों से या नहीं हूँ, उससे ना ही मुझे फर्क पड़ेगा, ठीक है, ना ही किसी और को, लेकिन आप लोगों को बहुत फर्क पड़ेगा। लेकिन बच्चों अगर आप लोगों के ऊपर कोई फर्क पड़ता है तो मुझे अपने ऊपर गिल्ट फील होना शुरू कर देगा कि मेरा बच्चा भाई क्यों ऐसा रह गया, ठीक है। क्योंकि देखो बच्चों मैं इतना जानता हूं कि मान लीजिए अगर 1 अप्रैल को आपका कोर्स शुरू हो जाता तो भाई देखिए अप्रैल के मंथ में ही हम थर्ड और फोर्थ चैप्टर तो कर ही लेते, फिर आपका मई आता, मई में बच्चों मैं आपको सेकंड चैप्टर और फिफ्थ चैप्टर शुरू करा देता, ठीक है। और फिर अब आ गया जून, और जून की अब तक 10 तारीख तक में मैं आपको फिफ्थ चैप्टर हर हाल में खत्म करा देता, हर हाल में खत्म करा देता। तो मतलब बच्चों अप्रैल मई जून इसके अंदर मैंने आपको 1 2 3 4, 4 चैप्टर, मतलब 2 महीने 10 दिन के अंदर 4 चैप्टर हम लोग पूरी तरीके से खत्म कर लेते। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों अभी तक हम क्या कर रहे हैं, अभी तक हम सिर्फ फोर्थ चैप्टर इसको चला रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमें 1 महीने का टाइम मिला है। तो बच्चों पहले ही हम लोग अप्रैल का महीना खराब कर चुके हैं, अप्रैल का मंथ खराब कर चुके हैं, ठीक है, अप्रैल का मंथ खराब कर चुके हैं। तो इसलिए प्यारे बच्चों आप लोग और टाइम वेस्ट मत करो, ठीक है। आप लोग बहुत होशियार हो, आप लोग कर सकते हो, मुझे विश्वास है। लेकिन बच्चों इस विश्वास को तोड़ने में ज्यादा समय नहीं लगेगा अगर ऐसे टाइम खर्च होता रहा तो, ठीक है। तो इसलिए बच्चों देखिए आप लोगों के पास पहले ही 1 महीना खराब हो चुका है, और अभी भी अगर कुछ बच्चे सोच रहे हैं कि जी अगर जून ये जुलाई या अगस्त में स्कूल खुलेंगे हम तब से पढ़ाई शुरू करेंगे, तो मैं आपको बता दूं आपको कोई भी टीचर पहले पीछे का नहीं कराएगा, वो आगे बढ़ाना शुरू करेगा। क्यों? क्योंकि यहां तक का पीछे का तो हमने आपको करवा दिया। तो इन सब चीजों को आप लोग सोचिए थोड़ा, ठीक है। तो इसलिए बच्चों थोड़ा समझिए इस बात को, ठीक है। तो मैं यहीं पे इस बात को खत्म करता हूं और आगे बढ़ता हूं। प्रॉपर्टीज की सेकंड क्लास में हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 मैंने आपको होमवर्क में दिया था, ठीक है। आप सभी बच्चों से उम्मीद है कि आपने वो कर लिया होगा, नहीं किया होगा तो मैं वो कराऊंगा, ठीक है। और अब फिलहाल पहले हम लोग एक एक करके कुछ नए क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है। पहले मैं NCERT app open कर लेता हूं, ठीक है। व्हाइट कलर का सिंबल है इसका, ठीक है। चलिए सेवंथ क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। सेवंथ क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, और कैसे करना है सेवंथ क्वेश्चन वो भी देख लो आप लोग, ठीक है। कि बच्चों बहुत ज्यादा इसके अंदर हम लोगों को पता काम करना पड़ेगा, बहुत ज्यादा। सेवंथ क्वेश्चन में करना क्या है जरा ध्यान से देखना। पहले तो सेवंथ क्वेश्चन देख लो है क्या। कह रहा है by using property of determinant so that this, question number 7, minus का a square a b a c b a minus b square b c c a c b minus का सी स्क्वायर, और प्रूफ करना है 4a square b square c square, हमें ये प्रूफ करना है। अब इससे सिंपल क्वेश्चन बच्चों आपको ना नहीं मिल सकता। अब बच्चे देख के खामखा में घबरा जाते हैं, यार ये क्या दे दिया, बहुत टेंशन हो गई, प्रॉपर्टीज वगैरह कौन करेगा। तो भाई आपको पता है, बस आपको अपनी नजरों को देख, अपनी नजरों से ये देखना है कि क्या ऐसी चीज है जो आपको क्लियरली कॉमन दिख रही है, ठीक है, और क्लियर या माइनस प्लस मल्टीप्लाई होते हुए कौन सी ऐसी चीज है जो आपको चाहिए और बन सकती है। मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए, पहले मैं क्या कह रहा हूं कि आप या तो कॉमन देखिए, ठीक, दूसरा या आप ये देखिए कि माइनस प्लस करके या मल्टीप्लाई करके क्या चीज ऐसी है जिसको कॉमन लेने से या मल्टीप्लाई करने से या ऐड करने से हमें रिजल्ट मिलना शुरू हो जाए। तो प्यारे बच्चों मुझे जैसा कि दिख रहा है ए बी सी मुझे मल्टीप्लाई में चाहिए, तो बच्चों ए बी सी कहीं पे भी मल्टीप्लाई में नहीं है, लेकिन मैं एक काम कर सकता हूं, जैसा कि मैंने प्रॉपर्टीज में पढ़ा है। क्या पढ़ा है मैंने प्रॉपर्टीज में, लेफ्ट हैंड साइड लो। अच्छा, प्रॉपर्टीज में हमने ये पढ़ा है कि हम किसी पर्टिकुलर रॉ से या कॉलम से कोई भी कॉमन डिजिट को कॉमन ले सकते हैं। अब जैसे मुझे दिख रहा है R1 में ए ए ए कॉमन है, R2 में बी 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 कॉमन है, R3 में सी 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 कॉमन है। तो क्या मैं लिख सकता हूं टेकिंग कॉमन A comma B and C from R1 comma R2 and R3, सही बात है। तो R1 से A निकाला, R2 से B निकाला, R3 से C निकाला, बचा क्या? माइनस A B C। यहां क्या बचा? A minus B C। यहां क्या बचा? A B minus का C। क्यों? क्योंकि R1 से A निकाला, R2 से B निकाला, R3 से C निकाला, लेकिन देखो अब भी तो कॉमन आ रहा है, C1 से A, C2 से B, C3 से C, तो बस taking common, taking common A B and C from C1 C2 and C3। तो बस भाई फिर से निकालोगे तो A square बन जाएगा, B square बन जाएगा, C square. ये -1 1 1 1 -1 1, ठीक है। उसके बाद 1 1 -1। अच्छा अब आपको पता है ना, जब भी ऐसे 1 1 1 वाला केस आ जाए तो या तो इन दो को जीरो बना दो या तो इन दो को जीरो बना दो, याद है एलिमेंट्री ऑपरेशन। तो बस बात खत्म। तो कैसे करेंगे? R2 में ऑपरेशन करेंगे R2 plus R1, और R3 में भी ऑपरेशन करेंगे R3 plus R1, तो बन जाएगा ना आराम से जीरो। लो बनाओ जीरो, तो A square B square C square. हाँ जी, R1 तो वैसे का वैसे ही रहेगा। हाँ भाई, 1 प्लस -1 0, ये भी 0, ये 2, R1 ये R3, R3 plus R1 0, 1 plus 1 2, -1 plus 1 तो 0 हो गया भाई। अब तो क्लियर है। अब हम क्या करेंगे इसका, हम क्या करेंगे भाई इसका भाई वो निकाल देंगे डिटर्मिनेंट। क्या निकाल देंगे? डिटर्मिनेंट। तो निकालो determinant, first row first column, ये रहा, ठीक है। तो क्या बना? 0 2 2 0 -1, ये first row second column 0 2 0 0 plus first row third column 1 0 0 0 2, बस। तो ये A square B square C square -1, ये आ गया 0, ये माइनस का 4, -1 0 -0 2 0 -0, तो A square B square C square minus minus plus का 4, ये तो पूरा जीरो हो जाएगा, ये भी पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो जीरो से कोई फर्क पड़ता नहीं, बचा 4, तो बचा क्या? 4 A square B square C square, hence proved. इतना सा करना है बस। देख रहे हो कितना नकली क्वेश्चन है, देख रहे हो? तो इतना सिंपल सा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बस आपको देखना है और क्या करना है, इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो जल्दी से इसको नोट कीजिए, जल्दी से इसे नोट कीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। वीडियो पॉज कीजिए और इसको नोट कीजिए। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे, ठीक है। आपने वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा, ठीक है।
हाँ जी चलिए अब देखते हैं। अब है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है, बड़ा बेहतरीन एक नंबर जबरदस्त क्वेश्चन है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 का फर्स्ट पार्ट करेंगे और फिर सेकंड भी मैं ही कराऊंगा, टेंशन मत लो। 8th का फर्स्ट पार्ट क्या है question, 1 1 1 A B C A square B square C square बराबर A minus B, B minus C, C minus A। लो जी बन गया काम। मैंने क्या सिखाया आपको, 1 1 1 की लाइन बन जाए तो इधर दो जीरो बना दो, या 1 1 1 की लाइन बन जाए इधर दो जीरो बना दो, आपकी मर्जी किधर भी बना दो। तो हमें 1 1 1 कहां दिखाई दे रहा है, C1 में। इन दो को जीरो बनाएंगे हमारा काम बन जाएगा बच्चों। इन दो को हम जैसे ही जीरो बनाएंगे हमारा काम बन जाएगा। ऐसे समझ में नहीं आया कोई दिक्कत नहीं, दूसरा तरीका देखो। हाँ भाई मैं अगर b minus ए कर दूं तो मेरे को ये मिल जाएगा, लेकिन कहोगे सर गलत बोल दिया आपने, a minus B है। कोई बात नहीं यार, बाद में माइनस कॉमन ले लेंगे, टेंशन क्यों ले रहे हो। C minus ए ले लेंगे तब भी तो बात बन जाएगी, c minus ए तो है ही ना हमारे पास। तो देखो हमारे पास तरीके बहुत है, बस करने की देरी है हमें, ठीक है। बाद में हम माइनस वाइनस कॉमन लेके सब कुछ कर देंगे, लेकिन मैं तो यही सिखाऊंगा कि भाई जो ज्यादा आसान चीज होगी वो पकड़ो। क्या कि भाई 1 1 1 की लाइन जब भी दिख जाए तो उसके नीचे के दोनों 1 को क्या बना दो, जीरो बना दो, बस हो गया काम आसान। लीजिए लेफ्ट हैंड साइड लेंगे तो R2 के अंदर ऑपरेशन करो R2 minus R1, और R3 के अंदर ऑपरेशन करो R3 minus R1। लो सुविधा आ गई। 1 A A square, 1 में से 1 गया 0, B में से A गया B minus ए, इसमें से गया B minus B square minus A square. अब 1 में से 1 गया 0, C में से गया C minus A, C square minus A square, ठीक है। चलो ओपन करो इसको, 1 0 0 A, ठीक है भाई, A minus common ले लो, क्या बचेगा A minus B, ठीक है, ये C minus ए, ठीक है, ये ए स्क्वायर, ठीक है भाई, इसमें से माइनस कॉमन ले लो, क्या बनेगा A square minus B square, ठीक है। और इसको तो कॉमन लेने की जरूरत नहीं है, सीधा फॉर्मूला लगा दो इसमें C minus A C plus A, कोई दिक्कत, ठीक है। फिर से करो 1 0 0 A minus का A minus B C minus A, A square, खोलो इसको A minus B A plus B, और ये तो है ही C minus A C plus A। अच्छा, अब मैंने आपको बताया था कॉमन लेने में हम एक जबरदस्ती का सौदा करते हैं। क्या करते हैं? कॉमन लेने में हम एक जबरदस्ती का सौदा करते हैं। क्या? अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं 0 माइनस 0 मल्टीप्लाई 1 लिख दूं कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। 0 मल्टीप्लाई में 2a लिख दूं कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। 0 मल्टीप्लाई में a plus B लिख दूंगा कोई फर्क पड़ेगा? अरे नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसको, हाँ बच्चों तो देखो क्या बता रहा था मैं कि जीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई कर दो या जीरो में से कुछ भी कॉमन ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब देखिए, हाँ जी बच्चों, a minus b a minus b, और जीरो में से भी अगर a minus B common ले लो कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। C minus a c minus a, और जीरो में से भी c minus a common ले लो कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। तो लिखो taking common a minus b and c minus a from R2 and R3। तो ये आ गया a minus b c minus a, और अंदर क्या बचा 1 0 0 a minus 1 1 a square minus a plus b और क्या है c plus a। ठीक है, अब कुछ नहीं करना, अब इसका डिटर्मिनेंट निकाल दो। क्या निकाल दो? Determinant, a minus b c minus a निकालो। First row first column, minus 1 minus a plus b 1 c plus a, ठीक है, minus first row second column a, ठीक है, 0 minus a plus b 0 c plus a, ठीक है, plus first row second column a square, ठीक है, ए स्क्वायर, तो क्या आ गया 0 माइनस 1 0 1, ठीक है। तो a minus b c minus a, हाँ जी 1, इसको इससे करेंगे तो क्या बनेगा ये देखो, इससे करेंगे माइनस का c minus का a, ठीक है, माइनस का c minus का a, और इससे करेंगे इसको मल्टीप्लाई तो माइनस का a minus का b, सही बात है, माइनस का a minus का b, ठीक है, और ये तो पूरा ही जीरो हो जाएगा, आप देख सकते हैं, इसको इससे जीरो, इसको इससे जीरो, ए स्क्वायर, इसको इससे जीरो, इसको इससे जीरो। मेरे को लग रहा है मैंने यहाँ कोई गलती की है, एक काम करता हूँ इसको फिर से लिख देता हूँ मैं। इससे करेंगे तो ये बनेगा माइनस का c plus ए, इससे करेंगे तो minus minus plus a plus b, हाँ देखा गलती कर रहे थे ना। चलो a minus b c minus a, तो ये क्या बन जाएगा माइनस का c minus का a plus का a plus का b, और ये सारे तो जीरो ही हो जाएंगे, माइनस जीरो प्लस जीरो, है ना। तो देखो a से a cut गया तो बचा क्या, a minus b C minus A, और ये क्या बन गया B minus सी। तो इसको लिख दो सही से, A minus B, B minus C, C minus A, hence proved। तो इस तरीके से करना है बच्चों, ठीक है। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं, बस एक बार प्रॉपर्टी यूज करनी है सही से, उसके बाद तो खदेड़ दोगे आप, ठीक है। चलो नोट करो फटाफट, फटाफट नोट करो। तो बच्चों आपने ये नोट कर लिया होगा और मैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8। और मेरे हिसाब से खुद कर लोगे यार तुम, उसमें तो पता है क्या करना, देखो मैं बता देता हूँ, हिंट दे देता हूँ मैं क्वेश्चन नंबर 8 में हिंट दे देता हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर 8 में हिंट ले लो आप, ठीक है, का सेकंड पार्ट है ना, क्या है, 1 1 1 A B C A cube B cube C cube. चलो करा ही देता हूँ यार, हटाओ। हाँ तो कैसे करेंगे, मैंने बताया था ना लास्ट के दो 1 को 0 बना दो तो बस खत्म। पहले तो अरे यार ये तो लिख लो, प्रूफ क्या करना है। हाँ प्रूफ करना है A minus B, B minus C, C minus A, A plus B plus C, ये प्रूफ करना है। चलो इजी है बहुत। तो भाई लेफ्ट हैंड साइड पहले तो इन दो को 0 बनाना है, तो क्या करेंगे, C2 में ऑपरेशन चलाएंगे, C2 minus C1, और C3 में ऑपरेशन चलाएंगे, C3 minus C1। चलो तो ये 1 A A cube, ये तो ऐसे ही रहेगा, 1 माइनस 1 0, B minus A, ये B cube minus C A cube, फिर ये 0, ये C minus A, C minus A, ये C cube minus A cube, ठीक है, 1 A A cube, ठीक है, 0 माइनस कॉमन ले लो A minus B, minus common ले लो A cube minus B cube, ठीक है, 0 C minus A, C cube minus A cube. अब आपको क्यूब का फॉर्मूला तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो, जब आप लोग बहुत छोटे थे, ठीक है, नर्सरी में, तब आपने पढ़ा था। ये क्या पढ़ा था बच्चों? हाँ भाई, A cube minus B cube का formula A minus B, A square plus B square plus A B, यही पढ़ा था आपने। अब ये 0 सी माइनस ए तो सी माइनस ए ही रहेगा, इसका क्या होगा, C minus A, C square plus A square plus A C, ठीक है, यही पढ़ा था आपने। चलो अब यहां तक का तो हो गया। अब बात आती है कॉमन की, बात आती है कॉमन की। तो मैंने आपको बताया ना कि भाई कॉमन हम जीरो में से कुछ भी ले सकते हैं। तो बस इस C2 को देखो, C2 में आपको a minus b, a minus b zero में से भी ले सकते हैं। C3 में देखो c minus a, c minus a zero में से भी ले सकते हैं। तो बस लिखो यहाँ पे taking common, taking common a minus b and c minus a from C2 and C3, done। तो लगा लो इसको कॉमन, a minus B और c minus a, तो क्या बनेगा 1 a a cube 0 minus 1 a, sorry minus लगाना भूल गया, a square plus b square plus a b, और ये बनेगा 0 1, और ये बनेगा c square plus a square plus a c। ठीक है, कोई दिक्कत? चलो अब तो क्या कर देंगे, लगा दो, बना दो, वही निकालो determinant, a minus b c minus a। हाँ भाई डिटर्मिनेंट निकालो, डिटर्मिनेंट निकालो 1, हाँ भाई फर्स्ट रो और क्या है भाई first row first row first column, first row first column, तो क्या बनेगा -1 minus a square plus b square plus a b, और ये कितना आएगा 1 c square plus a square plus a c। अच्छा ठीक है, अच्छा इसके आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि देखो ये भी जीरो ये भी जीरो, तो ऑल जीरो होगा कि नहीं होगा, इसके आगे ऑल जीरो। ठीक है, तो ये a minus b c minus a, ठीक है। अब सॉल्व करो, माइनस से करेंगे तो माइनस का सी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर माइनस का ए सी, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का ए बी। ठीक है, तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कटा, और क्या कटा, और कुछ कटेगा बोलो भाई? नहीं, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कटेगा बस, और कुछ नहीं कटेगा। हाँ जी, तो ये बचेगा ए माइनस बी और ये सी माइनस ए। अब देखो और क्या चाहिए हमें, और चाहिए बी माइनस सी, और क्या चाहिए a plus b plus c। तो चलो अब देखो, तो ये b square minus c square और ये प्लस का ए बी, ये माइनस का ए सी। ठीक है, चलो a minus b c minus a। अच्छा इसके अंदर अगर मैं फॉर्मूला लगाऊं तो ये b minus c b plus c हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, जल्दी बोलो। और इन दोनों में अगर मैं a common ले लूं तो यहां पे b minus सी बचेगा कि नहीं बचेगा, बिल्कुल बचेगा। अब इन दोनों में b minus c b minus c common आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, निकाल लो b minus सी बाहर, निकाल लिया बाहर कॉमन, तो अंदर क्या बचा? जब b minus सी इधर से भी कॉमन, b minus सी इधर से भी कॉमन, तो बचा क्या? A plus B plus C। क्या यही प्रूफ करना था हमें? देख रहे हो, हैंड्स प्रूफ्ड, इस तरीके से। तो इतना सिंपल क्वेश्चन है, समझ रहे हो? तो बहुत इजी क्वेश्चन है, बस आपको देखना और नोट करना है, ठीक है। चलिए नोट कीजिए, इसे नोट कीजिए, फिर अगला क्वेश्चन कराता हूं। क्वेश्चन नंबर 9, भाई क्वेश्चन नंबर 9 आप खुद कर सकते हो, क्वेश्चन नंबर 9 आप खुद कर सकते हो, ठीक है, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। क्वेश्चन नंबर 9, क्वेश्चन नंबर 10 मैं कराता हूं, क्वेश्चन नंबर 10 कराता हूं। 9 बिल्कुल सेम ऐसा ही है, ठीक है, बस फर्क ये आ गया है कि जैसे यहाँ ए बी सी है तो यहाँ पे A square B square C square और यहाँ पे ए बी सी आ गया, ठीक है, मतलब एक एक डिजिट और बढ़ा दी, एक एक कोई भी डिजिट बोल लो या आप कोई भी अल्फाबेट बोल लो, उन्होंने बढ़ा दिया, बाकी करना सेम काम है बिल्कुल जैसे ये किया है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 9 आप खुद करेंगे, 10 करा रहा हूं मैं, ठीक है। तो वीडियो पॉज करके नोट कर लो आप। चलिए वीडियो पॉज करके आपने नोट कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर 10 का फर्स्ट पार्ट देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 का फर्स्ट पार्ट, भाई वही फिर से प्रॉपर्टी यूज करने के लिए बोल रहे हैं, तो यार आपको तो पता ही है हम खिलाड़ी बन चुके हैं, अब हम किसी की सुनने वाले हैं नहीं। चलो ये प्रूव करना है, क्या नकली क्वेश्चन है यार। चलो अच्छा, एक चीज इसमें आप देख रहे होगे कि आपको बड़े आराम से दिख रही होगी क्या, कि x plus 4 x plus 4 x plus 4 बिल्कुल ऐसे आ रहा है, लाइन से डायगनली आ रहा है। कैसे आ रहा है? डायगनली आ रहा है, x plus 4 x plus 4 x plus 4। तो जब ये डायगनली आ रहा है तो इतनी बात तो आपको क्लियर हो गई है कि इसमें भाई कुछ स्पेशल होगा। और वो स्पेशल क्या होगा? स्पेशल ये होगा कि ऐसे क्वेश्चनों में हमें जो क्वेश्चन का आंसर प्रूफ करना होता है ना, वो इतना सिंपल तरीके से दिख रहा होता है हमें कि क्या बताऊं, आपको हर जगह दिखाई देगा वो। जैसे देखो, आपको 5x plus 4 चाहिए तो देखो अगर आप C1 C2 C3 जोड़ो, 2x 2x 1x 5x बना, 5x plus 4, 2x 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 5, 2x 2x x 5। अब आप ये तो कॉलम में देख लिया आपने, अब रो में देखो तब भी वही बात है। रो में देख लो, 2x 2x 1 5, 2x 2x 1 5, 2x 2x 1 5। यानी आप चाहे रो के हिसाब से देखो चाहे कॉलम के हिसाब से देखो, आपको 100% रिजल्ट ना आपके सामने नजर आएगा ऐसे क्वेश्चनों में। इसकी अच्छी बात यह है, ठीक है। तो बस आप कहीं से भी क्वेश्चन करना शुरू कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लो मैंने C1 के अंदर ऑपरेशन किया, लेफ्ट हैंड साइड लिया मैंने, C1 में ऑपरेशन किया, C1 plus C2 plus C3, कर दो ऐड, सबको करो, 2 2 और 1 5x plus 4, फिर 2 2 और 1 5x plus 4, फिर 2 2 और 1 5x plus 4, यहां पे 2x x plus 4 2x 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 x plus 4 हो गया। अब देखो हमें तो x plus 4 x plus 4 चाहिए ही था, कॉमन ले लो, तो बस लिखेंगे यहां पे taking common 5x plus 4 from C1, तो निकाल लिया भाई 5x plus 4, अंदर क्या बचा 1 1 1, 2x x plus 4 2x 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 x plus 4। अब आपको मैंने क्या सिखाया है, जब यहां पे 1 की लाइन आ जाए तो उसको 0 बनाना होता है। R2 में ऑपरेशन R2 minus R1, R3 में ऑपरेशन R3 minus R1। तो 5x plus 4, हाँ भाई ये तो अपनी जगह पे रहेंगे फिक्स, 1 से 1 गया 0, x plus 4 में से माइनस का 2x जाएगा तो क्या बनेगा 4 माइनस x, हाँ भाई 2x में 2x गया 0, फिर ऐसे ही R3 minus R1, 1 में से 1 गया 0, 2x से 2x 0, x plus 4 में से 2x तो वही 4 माइनस x, कोई दिक्कत? ठीक है। अब क्या करेंगे, एक्सपेंड कर दो, करो एक्सपेंड, हाँ जी करो, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो क्या बनेगा 4 माइनस x 0 0 4 minus x, ठीक है। हाँ भाई उसके बाद माइनस का 2x, वैसे तो ये भी 0 ही बनेगा, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम तो क्या बनेगा 0 0 0 माइनस 4 0 0 0 4 माइनस x, फिर प्लस का 2x, first row third column, फिर से क्या बनेगा 0 4 माइनस x 0 0। लो भाई हाँ जी, इस 1 से तो करेंगे, इसको इससे करेंगे 4 minus x into 4 minus x, तो स्क्वायर बन जाएगा 0 का 0, माइनस 2x ये 0 माइनस 0, 2x 0 minus 0, बात खत्म। 5x plus 4, तो ये क्या है 4 माइनस एक्स का whole square minus 0 plus 0, कोई फर्क नहीं पड़ा। 5x plus 4, 4 minus x का होल स्क्वायर, हेंस प्रूव्ड। देख रहे हो कितना नकली क्वेश्चन है, 4 नंबर के फ्री के क्वेश्चन है ये सारे क्वेश्चन कैसे हैं, 4 नंबर के फ्री के क्वेश्चन, ठीक है। अगर आप इसका सेकंड पार्ट देखोगे तो वो भी बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है। तो इसका सेकंड पार्ट आपके लिए दिया जा रहा है, आप इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। हाँ अब एक काम करते हैं, 11th का फर्स्ट पार्ट मैं कराता हूं, सेकंड पार्ट आप खुद कर सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट पार्ट मैं कराता हूं, सेकंड पार्ट आप खुद कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। नोट कीजिए इसको, नोट कीजिए, फिर 11th का फर्स्ट पार्ट कराता हूं, 11th का सेकंड पार्ट आपको खुद करना है। तो देख लो भाई, 10th का सेकंड पार्ट 10th का सेकंड पार्ट, 10th का सेकंड पार्ट, 9th पूरा और 11th का सेकंड पार्ट, ये आपको होमवर्क में मिला है। ठीक है, ठीक है। तो बाकी अभी 11th का फर्स्ट पार्ट करा रहा हूं मैं। नोट तो कर ही लिया होगा सबने, ये कर लिया ना नोट? 10th का फर्स्ट, 10th का सेकंड, 11th का सेकंड, 9th। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन एक और कर लेते हैं, ठीक है। 11th का first part, A minus B minus C, फिर है 2b 2c, 2a b minus c minus a और 2c, फिर ये 2a 2b c minus a minus b, a plus b plus c का होल क्यूब। नकली क्वेश्चन है, एक नंबर नकली क्वेश्चन। अरे एक बात बताओ, अगर आपकी नजर में R1 R2 R3 दिख रहा होगा तो देखो, अगर मैं इन तीनों को ऐड कर दूं तो A अपनी जगह पे, माइनस b plus 2b, तो 2b में से b जाएगा प्लस का b, minus c plus 2c, 2c में से c जाएगा तो क्या बनेगा प्लस का c। Same case यहां पे भी, सेम केस यहां से भी, ठीक। तो हमने क्या देखा, अरे देखो ना, a minus b minus c plus का 2b कर दो, प्लस का 2c कर दो, तो 2b में से b गया प्लस का b, 2c में से c गया प्लस का c, same इसमें भी सेम इसमें भी। तो यानी हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि अगर हम R1 में ऑपरेशन कर दें और R1 plus R2 plus R3 कर दें तो हमें a plus b plus c मिल जाएगा। तो ठीक है जी, करते हैं। इन तीनों को ऐड किया a plus b plus c, इन तीनों को ऐड किया a plus b plus c, इन तीनों को ऐड किया a plus b plus c, फिर क्या है 2b 2c b minus c, 2c 2b c minus a minus b, ठीक है, a plus b, हाँ भाई, taking common a plus b plus c from R1, तो a plus b plus c 1 1 1। अब तुम समझ गए होगे कि आगे की कहानी चलेगी क्या, समझ गए ना? अब तुम्हें तो पता ही है अच्छे से कि भाई कहानी क्या चलेगी। इन दोनों को जीरो बनाना है तो बस ऑपरेशन करो, C2 minus C1, C3 minus C1, करो ऑपरेशन, हाँ जी ऑपरेशन करेंगे तो बच्चों a plus b plus c तो अपनी जगह पे 1, 2b 2c अपनी जगह पे, 1 में से 1 गया 0। बच्चों b minus c minus a में से माइनस का 2b, तो क्या बना, माइनस का c minus का a, 2b में से b गया माइनस का b, minus common ले लोगे a plus b plus c बचेगा, तो बस यहां पर आया माइनस का c minus का a minus का b, 2c में 2c गया 0, इसी तरह 1 में से 1 गया 0, 2b में से 2b गया 0। और देखो अब c minus a minus b में से क्या जाएगा भाई, माइनस का 2c, तो क्या बनेगा माइनस का a minus का b, 2c में c गया माइनस का c, minus का a minus का b minus का c। सही बात है, बस बात खत्म। अब क्या आएगा a plus b plus c, ठीक है। अब देखो, ठीक, सॉरी सॉरी सॉरी, माइनस का a minus का b minus का, ठीक है। तो ये हो गया 1, एक मिनट यार, तो ये बाहर माइनस थोड़ी आएगा, क्या था c2 minus c ना, b minus c minus a minus का 2b, हाँ ठीक है, तो माइनस का c minus का a minus का b ये रहेगा। अब ठीक है, ठीक है, तो ये आएगा 2b 2c 0, minus common ले लो a plus b plus c 0 0 0, minus common ले लो a plus b plus c, ठीक है। अब आपको पता ही है, एक्सपेंड कर दो यार, एक्सपेंड कर दो, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो माइनस का a plus b plus c 0 0 और माइनस का a plus b plus c, और आपको तो पता ही है दोनों 0 है, तो बाकी केस भी 0 और 0 होगा, ठीक है। तो क्या बन गया a plus b plus c, इसको इससे करोगे तो ये बन जाएगा a plus b plus c का होल स्क्वायर और 0 तो 0 ही है, खत्म कहानी, ठीक है। तो क्या बन गया a plus b plus c, इसके पास स्क्वायर है तो ये बन जाएगा a plus b plus c का स्क्वायर, और स्क्वायर और पावर 1 बेस सेम तो power add, a plus b plus c का होल क्यूब, हेंस प्रूव्ड। तो इतना नकली सा क्वेश्चन था बच्चों, इतना नकली सा क्वेश्चन था जो कि आपको खामखा में तंग कर रहा है, ठीक है। तो इतने आसान आसान क्वेश्चन आपके सामने हैं बच्चों, तो आप इसको क्लियरली कर सकते हो बड़े आराम से बिना किसी दिक्कत के, ठीक है। तो इसमें अब दो चार क्वेश्चन और रह गए हैं, ट्राई करके देखना, बाकी जितने मैंने बोले वो भी ट्राई करो, ठीक है। इसमें से आप क्वेश्चन नंबर देखो, मैंने 11 तक के तो दे ही दिए आपको, 11 तक के तो दे ही दिए। अब मैं बताता हूँ 12वां भी कर पाओगे कि नहीं।
हाँ 12वां भी कर सकते हो, 12वां भी करना, 13वां और 14वां नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो आपको 12 तक के क्वेश्चन करने बच्चों, ठीक है। कहां तक के करने क्वेश्चन? 12 तक के क्वेश्चन करने हैं। ट्राई कर लेना खुद, वैसे बहुत आराम से हो जाएंगे, जो ये करवाएं सेम वैसे ही है, ठीक है। वहां तक के करना, फिर मैं आपको क्वेश्चन नंबर भाई 13, 14 और एग्जाम्पल और मिसलेनियस ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा, और ऑलमोस्ट हो सकता है नेक्स्ट क्लास में मैं इस चैप्टर को खत्म भी कर दूं। हद से 2 क्लास और लूंगा फिर खत्म कर दूंगा मैं, टेंशन मत लो, ठीक है, क्योंकि इसके बाद मेरे को सेकंड चैप्टर शुरू करना है, ठीक। तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, चलिए।